Hello everyone, welcome to Adda247 School. I am Gaurav Rao, your mathematics mentor. बच्चों आज की इस क्विक वीडियो में हम करते हैं कि दो कर्व के बीच का बाउंडेड एरिया किस प्रकार से निकाला जाता है, ये आज हम इस, इस वीडियो में सीखने वाले हैं बच्चों। तो जल्दी से देखते हैं। आपको दो कर्व दे दिया, एक कर्व दिया y equal to F x, एक कर्व दे दिया y equal to g x इस डायग्राम में, और आपको पहले ही बता दिया कि क्लोज इंटरवल a से b में एफ एक्स बड़ा या बराबर है जी एक्स के। तो ये देखो यहां से इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक एफ एक्स आपको बड़ा दिख रहा है a इक्वल टू बी से, या तो बराबर है, दोनों इस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो अब इनके बीच का एरिया किस तरीके से निकाला जाए? आप बोलोगे सर स्ट्रिप काट लो, बिल्कुल बेटा स्ट्रिप काट लेता हूं। मैंने ये स्ट्रिप काटी, इस स्ट्रिप की लेंथ मैं बोल रहा हूं y है, लेकिन ये y क्या है, हर बार तो पूरा कर्व होता था, इस बार ध्यान देना बेटा, अगर केवल एफ एक्स होता, ध्यान से समझना कि केवल अगर एफ एक्स होता तो तुम्हारे y की लेंथ होती है एफ एक्स, ये y तुम्हारा होता है एफ एक्स। केवल अगर जी एक्स होता, ठीक है, केवल जी एक्स होता तो तुम्हारे y की लेंथ होती जी एक्स। लेकिन अब ना तो ये पूरा है ना ये है, इनके बीच वाला पार्ट है कुछ ऐसा, ये वाला पार्ट, तो ये पार्ट क्या होगा, y एफ एक्स में से जी एक्स घटा देंगे, y हमारा होगा एफ एक्स में से जी एक्स, ठीक है। आपको इस कर्व के अंडर और इस कर्व के अंडर, इन दोनों के बीच का एरिया निकालना है। तो मैं क्या करूंगा, area under F x, area under curve जो आपको y equal to F x दिया, इसका एरिया निकाल के पूरा इसके अंडर का एरिया निकाल लिया, इसमें से जी एक्स के अंडर का एरिया घटा दूं, minus area under y equal to g x. अगर मैं ये घटा दूं तो मेरा रिक्वायर्ड बीच का बाउंडेड एरिया आ जाएगा। मतलब साफ क्लियर है, a से b तक लिमिट वेरी कर रही है, एरिया अंडर एफ एक्स निकाल लूंगा तो क्या होगा, x इक्वल टू ए से b f x d x minus a से b तक ही, a से b तक ही y डी एक्स, मतलब इस बार क्या है जी एक्स डी एक्स। ये निकालने से दो कर्व के बीच का बाउंडेड एरिया हम बेटा निकाल सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से। तो ये फॉर्मूला बन जाता है हमारा एट से b f x minus g x d x. इसको अलग अलग भी लिख सकते हो कि ए से b f x d x minus a से b g of x d x. इस तरीके से बेटा अपन एरिया निकाल सकते हैं दो कर्व के बीच का। अच्छा ठीक है, ये आपका आ गया है, इस तरीके से फॉर्मूला हमने ये डिराइव कर लिया। अब देखो कभी ऐसा हो जाए कि ए से बी तक आधे में तो एफ एक्स बड़ा है, ठीक है, ए से सी पॉइंट तक एफ एक्स बड़ा है, जी एक्स छोटा है, फिर उसके बाद सी से बी तक आपका जी एक्स बड़ा है, एफ एक्स छोटा है। तो इस केस में क्या करेंगे बेटा, इन दोनों को अलग-अलग ट्रीट कर लेंगे। इसका एरिया होगा ए से C F x minus g x d x, ठीक है, क्योंकि एफ एक्स बड़ा है, प्लस सी से लेके बी तक, सी से लेके बी तक क्या हो जाएगा, g x minus f x d x, ये हो जाएगा आपका। क्लियर, ये बात समझ आई, बोलो भाई। ठीक है, इस तरीके से हम एरिया निकाल लेते हैं। अब एक एग्जाम्पल से आपको समझाते हैं। दो पैराबोला दे दिया आपको, y equal to x square, ये वाला parabola y equal to x square और x equal to y square, ये पैराबोला निकालने हैं। तो दो कर्व के बीच का जब भी आपको एरिया निकालना है बच्चों, तो सिंपली आपको बेटा क्या करना है कि सिंपली क्या करोगे, पहले दोनों के कटिंग पॉइंट देख लेते हैं। एक है y equal to x square, दूसरा है y square equal to x, मतलब यहां से y क्या आ गया, प्लस माइनस रूट एक्स। अब मैं केवल फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो मैं पॉजिटिव वाला ले लेता हूं, root x equal to x square, मतलब x square minus root x equal to zero, root x common लिया, x root x minus one equal to zero. तो या तो रूट एक्स जीरो मतलब या तो एक्स जीरो या फिर x root x equal to one, मतलब x to the power three by two one imply करेगा x है तुम्हारा वन। ठीक है, तो x zero पर कट करेंगे आपस में, x zero है तो बेटा y भी तुम्हारा जीरो आएगा, तो जीरो कोमा जीरो पर भी कट करेंगे, बिल्कुल सही बात है। इसके बाद x one, x one है तो y भी वन आएगा, वन कोमा वन पॉइंट पर भी कट करेंगे, ये तुम्हारा पॉइंट हो गया वन कोमा वन। ठीक है, ये आपका आ गया, ये कॉरेस्पॉन्डिंग पॉइंट क्या हो गया वन कोमा जीरो। अब ये एरिया मेरे को निकालना है बेटा, तो देखो जीरो से वन तक x वेरी कर रहा है, जीरो से वन तक, बड़ा कर्व कौन सा है, x equal to y square. ठीक है, तो क्या करूंगा मैं सिंपली जीरो से वन, बड़ा कर्व कौन सा है, x equal to y square, यहां से y क्या आ जाएगा, y आ जाएगा आपका अंडर रूट x, पॉजिटिव वाला ही, under root x d x minus zero से वन तक ही बेटा इसके अंडर का एरिया सब्ट्रैक्ट करूंगा, ये क्या है y equal to x square, x square d x, इसका इंटीग्रेशन करा तो two by three x to the power three by two, zero से one minus x cube by three, zero से वन, लिमिट रखी ये बन गया वन और जीरो रखते ही जीरो, तो two by three minus one रखते ही वन बाई थ्री, यहां से आ गया आपका one by three square units आपका आंसर हो गया बेटा। क्लियर, एकदम सिंपल। नेक्स्ट देखो, आपको एक सर्कल दे दिया, एक पैराबोला दे दिया, कह रहा है इनके बीच का बाउंडेड एरिया निकालेंगे। तो सर्कल देखते हैं, x square plus y square equal to eight x. आप बोलोगे सर इसका रेडियस क्या है, पहले इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके आओ, x square minus eight x plus y square equal to zero, दोनों साइड सिक्सटीन ऐड कर दो, x square minus eight x plus sixteen plus y square equal to sixteen. अब देखो ये क्या बन गया, x माइनस फोर का whole square plus y square equal to sixteen. अब मुझे पता चल गया इसका सेंटर है फोर कोमा जीरो पर, ये इसका सेंटर है और रेडियस है फोर, ये तो ऑब्वियसली ये पॉइंट एट कोमा जीरो हो जाएगा, ये फोर रेडियस है बेटा, ये भी फोर है, ये भी फोर है, तो ये पॉइंट जीरो कोमा जीरो हो गया।
अच्छा, दूसरा है आपके पास y square equal to four x. तो अब देखते हैं कट कहां करेंगे। तो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर की जगह मैंने रखा four x equal to eight x, यहां से आ गया x square minus four x equal to zero, x into x minus four equal to zero, x zero या फिर एक्स फोर। तो जीरो जब एक्स जीरो है तो वाई भी जीरो होगा, और एक्स फोर है तो वाई क्या हो जाएगा बेटा, sixteen plus minus four, y भी आपका प्लस माइनस फोर आएगा। यहां कट करेंगे, जीरो जीरो पर कट करें, बिल्कुल कट करें, और four comma four, four comma four पर भी बिल्कुल कट कर रहे हैं। ये एरिया निकालना है। अब अगर ध्यान से ऑब्जर्व करो तो ये ब्लू एरिया जो आपको निकालना है, क्योंकि अबोव एक्स एक्सिस साफ कह रहा है, तो बेटा इसके अंडर का एरिया, पैराबोला के अंडर का एरिया जीरो से जब फोर एक्स वेरी कर रहा है, प्लस इस सर्कल के अंडर का एरिया जब फोर से एट वेरी कर रहा है, तो बेटा कर दो अब इसको, ठीक है। जीरो टू फोर पैराबोला के लिए y क्या आएगा आपका two root x, two root x d x, plus बेटा फोर से एट, फोर से एट, और x तुम्हारा क्या बन जाएगा यहां से, यहां से y मतलब y क्या बन जाएगा, y बन जाएगा under root sixteen minus x minus four का whole square, four to eight sixteen minus x minus four का होल स्क्वायर अंडर रूट ये डी एक्स। अब इसमें x माइनस फोर को टी पुट कर लेना बेटा, ठीक है। यहां से तो आपका two into two by three x की power three by two limit आ गई जीरो से फोर, इसमें x माइनस फोर को टी पुट किया, डी एक्स बन गया डी टी। नई लिमिट देखोगे जब x फोर है तो t जीरो, x एट है तो t फोर, नई लिमिट आ गई जीरो से four under root sixteen minus t square d t. अब इसका डायरेक्ट इंटीग्रेशन तुम जानते ही हो, इसको सोल्व करोगे तुम्हारा आंसर आ जाएगा स्क्वायर यूनिट्स में। तो ये था आपका सिंपल बेटा Area Between Two Curves निकालने के लिए, ठीक है। तो आपका बिल्कुल क्विक क्विक में कवर हो गया है, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ लो। थैंक यू बेटा, जय हिंद, जय भारत।